ज़ोडने वाली एक महतुर करी होती है पर दोस्तो दुनिया में कुछ ऐसी भी सरकी है जहां सफर करना वेहर जोकीं भरा काम होता है और कई तो ऐसे भी सरक हैं जहांपर जान को अंधेली में लेकर चरना पड़ता है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसी ही खतरनाक सर्फों को दिखाने वाले हैं जिने सायद आपने पहली कभी नहीं देखा होगा तो दोस्तो इस वीडियो को आकरी तक जरूर देखें क्योंकि ये वीडियो काफे इंट्रेस्टिंग होने वाली है नमबर बन मनंग रोड दोस्तो नेपाल में बने इस रोड पर सिर्फ हुआ ही ड्राइब कर सकते हैं जिने अपनी जान की परवा नहीं क्योंकि नेपाल के मलंग पहारी पर समुद तल से 3500 मेटर के उचाई पर बना यह रोड बेहत खतरनाक और डरावना है इस रोड में हमेशा पानी भरा रहता है और पानी की रफ्तार इतनी तेज होती है कि यह किसी को भी अपने साथ बहा ले जाए और यहाँ सेफ्टी के नाप पर कोई साइट बेरियर भी नहीं लगाया गया है यहाँ से गुजरने वाले लोगों को हमेशा अपनी जान को हथेली पर लेकर चलना पड़ता है वैसे दोस्तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है कमेंट में जरू बताएं दोस्तो इस पेन के अडोरा में बना यह ब्रीज दुनिया के सबसे खतरनाज ब्रीजों में से एक है जिस पर पैर रखते ही लोगों के पैर लर्खडाने लगते हैं यह ब्रीज 100-200 साल पुरानी है इस हंटिंग ब्रीज पर चलना अपने जान को हंथेली पर लेकर चलने के बराबर है जिस पर चलते हुए अच्छे अच्छे लोगों की हालत खराब हो जाती है वैसे इस स्कूल को बिना सेप्टी के पार करना किसी पागलपन से कम नहीं होगा दूस्तो अब आप दुनिया के कुछ ऐसे बच्चों से मिलने वाने हैं जिन्हें पढ़ने के लिए रोज अपने जान को जोखिम में डालना पड़ता है आप विश्वास नहीं कर पाएंगे कि दुनिया में एक ऐसा भी स्कूल है जहां पढ़ने जाने के लिए बच्चों को एक तेज रप्तार से बहते हुई नदी के उपर से गुजरना पड़ता है और वो भी किसी ब्रीज के उपर से नहीं बलकि उनके लिए गाउंवालों ने रस्ची और गेज के सहारे एक खुद का लिप्ट बनाया है और इस गेज की मदद से बच्चे रोज स्कूल जाते हैं और कई बच्चे तो ऐसे हैं जो रस्ची को पकड़कर ही नदी को पार कर लेते हैं पर दोस्तों सूचिए अगर नदी पार करते हुए अगर इन बच्चों का पैट फिसल जाए तो इनका क्या हाल होगा वैसे इस स्कूल जाने के लिए ऐसा खतरनाक रास्ता साइब आपने पहले कभी नहीं देखा होगा दोस्तों वहाँ की सरकार को जल्दी इन बच्चों के लिए ब्रीज बनवाना चाहिए आपकी क्या राय है कमेंट में जरू बताएं दोस्तों अब जिस रोड का वीडियो आप देख रहे हैं वो जमीन से सुरू होगर पहारियों में घोंते घोंते उपर तल जाती है यह रोड सिफ 11 किलो मिटर लंबी है लेकिन इसका एंड 1100 मिटर उचाई पर खत्म होता है इस रोड पर ड्राइब करते वक्त आपको 99 यूटन मिलेंगे जिस वज़े से आप सामने से आने वाली गारियों को कभी देख नहीं सकते हैं यहां ड्राइब करने वाले बस ड्राइबर को हमेशा अपनी जान को हटेली पर लेकर चलना पड़ता है वैसे ही सड़क के हर किनारे पर बेरियर तो लगे हैं लेकिर अगर आप स्पीड में हैं या फिर अपने धून में मस्त हैं तो कुछी देर में आपको खाईब में गिरने से कोई नहीं बचा सकता दूस्तों ये दुनिया की सबसे खतरनाफ सड़कों में से एक है जिसे गुवालिंग नाम की एक गाउं को सहर चे जोडने के लिए तेरा गाउं वालों ने मिलकर बड़े-बड़े पत्थरों को तोड़ करी सड़क को बनाया था लेकिन इसे देखने पर ऐसा लगता है कि जैसे इसे किसी इंजीनियर से बनाया हो इस अनोखे रोग को देखने के लिए लोग यहां दूर-दूर से आते हैं यहां एक चनल भी है और इस चनल की चोड़ाई बहुत कम है जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं यह इतना छोटा है कि यहां से एक बस बड़े मुश्किल से ही निगल पाती है यहां पर कई ऐसे खतरनागी मौड भी है जहां से गिरने का डर हमेसा ही बना रहता है दोस्तो इस खतरनाग सरक के लिए एक लाइक to बनता है इसलिए जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दे नमर सिग्स इयल कैमेनिटो दिल रे दोस्तो ईयल कैमिनेटो हमारी लिस्ट के सबसे खतरनाख ब्रीज है यहां से गिर कर काई लोग अपने जान गमा चुके हैं यह इतना खतरनाख है कि इस पर चलने से पहले लोगों को एक हफ्ते तक हाइकिंग की ट्रेनिंग दे जाती है देर सो मिटल की उचाई पर बना यह ब्रीज बहुत ही कमजोर लकड़ियों के सहारे खड़ा है और इसमें कुछ ऐसे जगह भी है जहां पर ब्रीज पूरी तरह से टोटी होई है यानि यह ब्रीज काफी कमजोर हो चुकी है इस पर चलते हुए लोगों के पैर भी फिसन जाते हैं इसलिए यहां पर फूप फूप कर कदम रखना पड़ता है वरना अपने लापरवाही का नतीज़ा आपके लिए बहुत घातक साबित हो सकता है नमबर सेवन त्रिप्ट ब्रीज दोस्तों दुनिया के सबसे खुष्सूरत वादियों के नाम से पुरी दुनिया भर में फेमस स्वीजर लेंड अपने त्रिट ब्रीज की वज़े से बहुत चर्चिबी रहता है यह ब्रीज दुनिया की सबसे खतरनाक और खुबसूरत ब्रीज़ोत ब्रीजस में से एक है इस ब्रीज के सर्फिस को लकड़ियों से बनाया गया है और यह 300 फिट की उचाई पर होने की वज़े से हवाई इस ब्रीज को किसी जूले की तरह हिलादे रहती है जिससे उस पर ख़ड़े लोगों के रॉंटे तक खड़े हो जाते है लेकिन इस ब्रीज के ऊपर से बेहती खुबसूरत नजारा देखने को मिलता है इसलिए लाखों लोग यहां घूमने आते हैं तो दोस्तो यदे आपको इस बीडियो का पार टूर चाहिए तो कमेट में पार टूर लिखकर हमें जरूर बताएं दोस्तो आज की इस बीडियो में बस इतना ही नीचे दिये लाव करने के सब्सक्राइब बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए प्लिस सब्सक्राइब करना ना भोले